नमस्कार, मैं bhatt kunjalben Shri chavandi taluka shala से हूँ। आज मैं कक्षा आठ हिंदी का तीसरा इकाई मत बांटो इंसानको कविता समझाने वाली हूँ। बहुत ही सुंदर कविता है ये। हम कविता को समझे इससे पहले हम सब मिलकर इसका गान करते हैं। तो आओ आप सब भी मेरे साथ इस कविता का गान करिए। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को। धरती बाटी सागर बाटा, धरती बाटी सागर बाटा, मत बांटो इंसान को। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को। अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है। अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है। उजियाला महलों में बंदी, हर दीपक मजबूर है। मिला न सूरज का संदेशा, हर घाटी मैदान को। मिला न सूरज का संदेशा, हर घाटी मैदान को। धरती बाटी सागर बाटा, धरती बाटी सागर बाटा, मत बांटो इंसान को।
मंदिर मस्जिद गिरजा धर ने बांट लिया भगवान को। मंदिर मस्जिद गिरजा धर ने बांट लिया भगवान को। अब भी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है। अब भी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है। पर न प्यार हो तो जग सूना, जलता रेगिस्तान है। अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को। अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को। धरती बाटी सागर बाटा, धरती बाटी सागर बाटा, मत बाटो इंसानको। मंदिर मस्जिद गिरजा धर ने बांट लिया भगवान को। मंदिर मस्जिद गिरजा धर ने बांट लिया भगवान को। साथ उठे सब तो पहरा हो सूरज का हर द्वार पर। साथ उठे सब तो पहरा हो सूरज का हर द्वार पर। हर उदास आंगन का हक हो खिलती हुई बहार पर। रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को।
रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को। धरती बाटी सागर बाटा, धरती बाटी सागर बाटा, मत बाटो इंसान को। मंदिर मस्जिद गिरजा धरने बांट लिया भगवान को। मंदिर मस्जिद गिरजा धरने बांट लिया भगवान को। धरती बाटी सागर बाटा, धरती बाटी सागर बाटा, मत बाटो इंसान को। मंदिर मस्जिद गिरजा धरने बांट लिया भगवान को। मज़ा आया होगा ना गाने में। चलिए अब हम इस कविता का हार्द जानते हैं कि आखिर इस कविता का भावार्थ क्या है। इस कविता के कवि है विनय महाजन जी। इस कविता में कवि ने कहा है कि मनुष्य को मिलजुल कर रहने की प्रेरणा दी है। वो कह रहे हैं कि हमें सबको मिलजुल कर रहना चाहिए, मनुष्य को किसी भी भेदभाव में नहीं पड़ना चाहिए। हमें सभी भेदभावों को भुलाकर एकता की दृष्टि से इस संसार को देखना चाहिए। यह प्रकृति भी हमें निरंतर यही उपदेश देती है। तो इस कविता में एकता, मिलजुल कर रहना, समानता आदि मूल्य समाविष्ट किए हैं। तो चलिए इस कविता को हम समझें। मंदिर मस्जिद गिरजाघर ने बांट लिया भगवान को। भगवान तो एक ही है, पर हम सबने उस उनको बांट के रख दिया है। कहीं हमने मंदिर, भगवान को मंदिर में बिठा दिया और बोल दिया है ये भगवान है। कहीं पर मस्जिद में बिठा दिया और बोल दिया ये अल्लाह है। और कर किसी ने गिरजाघर, मतलब कि जो चर्च हम कहते हैं, उसमें बिठा दिया, बोला कि ये भगवान यीशु है। तो इस तरह से हमने भगवान का बंटवारा कर लिया, पर सही मायने में भगवान तो एक ही है, पर हमने उन्हें बांट लिया जो हमारे धर्म है उनके मुताबिक।
धरती बाटी, सागर बाटा, मत बांटो इंसान को। धरती का भी बंटवारा कर लिया। धरती एक ही है जो प्रकृति का तत्व है। सारी धरती एक है, पर हमने उसे सीमाओं में बांट लिया। कहीं पर देश की सीमाओं में बांट लिया कि चलो ये हमारे हिंदुस्तान की धरती है, ये पाकिस्तान की, ये अमेरिका की। तो धरती का बंटवारा कर दिया देश के मुताबिक। और देश के अंदर हमने राज्य के मुताबिक उसको बांट लिया कि ये गुजरात की धरती है, ये मध्य प्रदेश की है, ये जम्मू कश्मीर की है। और और तो और राज्य के अंदर भी हमने गांव और खेतों के मुताबिक उसको बांट लिया कि चलो यहाँ से इतना खेत उनका है, यहाँ से इतना खेत उनका है। इस तरह से हमने धरती का बंटवारा कर दिया। पर सही तो ये है, सच तो ये है कि धरती तो एक ही है, पर हमने उसे बेच दिया। सागर बांटा, सागर की भी सीमाएं हमने बांध ली। यह पैसिफिक महासागर है, ये अटलांटिक महासागर है। सागर तो एक ही है, पर हमने उसे नाम दे दिया और उसका भी बंटवारा कर दिया। जबकि सागर तो सभी एक ही तरह के होते हैं, सभी समुद्र खारे ही होते हैं। पर कवि कह रहे हैं कि चलो कोई बात नहीं, भगवान को भी बांट लिया, धरती भी बांट ली, कोई बात नहीं, सागर को भी बांट लिया, पर अब इंसान को बांटना, बांटने मत दो। मतलब कि इंसानों में एकता बनाए रखो। किसी इंसान को हमने बोल दिया कि चलो ये हिंदू है, ये इस्लाम धर्म का है, ये क्रिश्चियन है, ऐसा कुछ नहीं है। इंसान सिर्फ इंसान ही है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। और तो और ये गरीब है, ये अमीर है, ये काला है, ये गोरा है, इस तरह से हमने इंसान को भी बांट लिया। और इसी भेदभाव की वजह से हमने अपनी इंसानियत को खो दी है। सभी को धर्म के मुताबिक और रंग भेद के मुताबिक या फिर भाषा के मुताबिक हमने इंसानों को गलत समझ लिया है। सभी को बांट लिया है हमने, ये पारसी, सिख, इंसान सिर्फ इंसान ही है, हमें उसे सिर्फ इंसान ही समझना चाहिए। आगे कवि कहते हैं, अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है।
कवि का मतलब यहाँ कहने का है कि हमने एकता के तरफ अपना कदम बढ़ाया है, हमने समानता के प्रति अपना कदम कदम एक कदम आगे रखा है। अभी बस ये हमने शुरू ही किया है कि चलो इस दुनिया में सारे इंसान को सिर्फ इंसान ही समझे, उन्हें भी सभी को समान हक मिले, समान अधिकार मिले, सभी को सम्मान मिले। इस राह पर हमने अभी शुरुआत की है, पर मंजिल तो बहुत दूर है, क्योंकि जो लोग इस समानता को नहीं समझेंगे वो हमारे रास्ते में अड़चन पैदा करेंगे। उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है। आज जो अमीर और गरीब का ये जो भेदभाव है, उसकी वजह से क्या होता है कि चलो जिसके पास बहुत पैसा है, जो सभी जो बहुत धनवान है, उसको तो अपनी घर में बिजली पहुंच गई है, लेकिन जो गरीब लोग हैं, कई घर ऐसे हैं, कई गांव ऐसे हैं जिनके घर तक अभी तक बिजली नहीं पहुंची है। तो उजियाला महलों में बंदी है, मतलब बिजली तो जो धनी है उनके घर में तो आ गई है, उसके घर में पहुंच गई है, पर जहाँ झोपड़ी है, जो वंचित लोग हैं, वहाँ पर दीपक मजबूर है, वहाँ अभी तक दिया जलाया जाता है, अभी तक उनके घर तक बिजली नहीं पहुंची है। मिला न सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को। सूरज जो प्रकृति का तत्व है, हम सूरज को देवता मानते हैं हिंदू धर्म में, सभी धर्म मतलब एक ही है, पर उसे हम पूजते हैं। हम जब सुबह उठते हैं तो उसे पानी डालकर उसका सम्मान करते हैं, उसका स्वागत करते हैं। तो सूरज जो खुद प्रकृति का तत्व है, वो तो कभी भेदभाव नहीं रखता इंसानों के बीच। ऐसा तो नहीं कि उसकी किरणें सूरज बोल देता है कि चलो मेरा प्रकाश है सिर्फ धनवान लोगों पर ही होगा, या फिर जो उस, उसके धर्म में उनके लोगों तक ही मेरा प्रकाश फैलेगा, बाकी जो गरीब है उनके घर में मेरी रोशनी नहीं जाएगी। ऐसा तो नहीं है ना। सूरज की किरणें तो पृथ्वी के हर कोने में जा रही है, यहाँ तक कि कई जगह तो ऐसी होती है जहाँ हवा भी नहीं जाती, वहाँ उसकी किरणें पहुँच जाती है। तो सूरज हमें संदेशा दे रहा है कि सभी को समान मानना चाहिए, सभी को सम्मान देना चाहिए। तो ये जो संदेशा वो दे रहा है वो अभी तक सभी तक पहुंचा नहीं है।
धरती बाटी सागर बाटा, मत बांटो इंसानको। अब भी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है। पर प्यार न हो तो जग सूना, जलता रेगिस्तान है। कि धरती पर अभी भी हरियाली छाई हुई है, ऊपर नीला आकाश है, हरियाली तो है, पर अगर हम इस धरती पर अपना प्यार सभी प्राणी को नहीं देंगे, अगर सभी के प्रति हमारे मन में प्यार ना होगा, चाहत ना होगी, तो ये भले ही इस हरियाली छाई है, पर फिर भी सारा जग, सारी दुनिया ऐसे हो हो जाएगी मानो जलती हुई रेगिस्तान हो। आप सब लोग रेगिस्तान देखा है क्या कभी? देखा ही होगा, है ना? जहाँ सिर्फ धूल ही धूल है और कुछ नहीं है। तो क्या हम अपनी पृथ्वी को ऐसे देख सकते हैं कि सिर्फ रेगिस्तान हो, ना ही कहीं हरियाली हो, ना पानी हो, तो हम कैसे रह सकते हैं? तो ये दुनिया भी हमारे प्यार के बिना रेगिस्तान जैसी बन जाएगी। अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को। अगर रेगिस्तान बनने से हमारी पृथ्वी को हमें बचाना है तो क्या करना चाहिए? हर प्यासी चट्टान, कई लोग ऐसे हैं जिन्हें हमारा प्यार नहीं मिल रहा है, जिससे हमारा धिक्कार मिल रहा है, हमारी नफरत मिल रही है। गरीब लोग हैं, उन्हें हमें अपने प्यार से उन्हें पानी देना है। अगर पानी दे, जिस तरह से अगर हम पानी देते हैं तो पौधे बड़े होते हैं और बड़े होते होते एक बड़ा पेड़ बन जाता है, है ना? उसी तरह हमारा प्यार ये पानी की तरह है। हर लोगों को, जो लोग हमारे प्यार से वंचित है, जिन्हें सम्मान नहीं मिल रहा है, उन्हें हमें सम्मान देना है, उसे प्यार देना है और उसे सींचना है। साथ उठे सब तो पहरा हो सूरज का हर द्वार पर, हर उदास आंगन का हक हो खिलती हुई बहार पर। कि चलो हम सब एकजुट होकर मिलजुल कर आगे चले और उठे। पृथ्वी के हर कोने पर, सूरज के हर द्वार, मतलब सूरज का द्वार तो सभी तक है, तो सूरज के हर द्वार पर जहाँ जहाँ सूरज की किरणें पहुँच रही है, वो हर जगह, कोई जगह ऐसी न हो जहाँ हम खड़े न हो। हम एक साथ खड़े होकर मिलजुल कर रहते हैं, समानता रखते हैं दुनिया में, असमानता को दूर करते हैं। ऐसा करने से क्या होगा? हर उदास आंगन का हक हो खिलती हुई बाहर पर। जो लोग उदास है क्योंकि हम उन्हें प्यार नहीं दे रहे हैं, उन्हें भी अपने साथ उठाए और अपने साथ रखे तो वो लोग भी खुश रह सकेंगे, हमारे साथ चल सकेंगे। रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को। अगर एकजुट होकर मिलजुल कर रहेंगे तो किसी की भी ताकत नहीं है कि हमें दुखी कर सके, या फिर कोई जो ऊपर उठ रहा है, जो खुश हो रहा है अपने प्रगति पर, वो अपने आगे बढ़ रहा है, उसे कोई भी रौंद पाएगा नहीं। तो इस कविता में यह भाव है, कवि ने बहुत ही अच्छा हार दिन में डाला है अपना। वे सभी इंसान सम्मान है। अगर ईश्वर ने हम में कोई भेदभाव नहीं किया है तो हमें कोई हक नहीं बनता कि हम दूसरे इंसान को अपने से छोटा समझें। सभी को सम्मान समझना चाहिए। जिस तरह से भगवान ने प्रकृति के सभी तत्वों को इस पृथ्वी पर रहने की इजाज़त दी है, उन्हें हक है वो अपनी मुताबिक अपनी ज़िंदगी जी सके। तो हमें भी इसमें कोई रोड़ा नहीं डालना चाहिए। हमें इस तत्वों से, प्रकृति के सभी के सभी तत्वों से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए कि जिस तरह से ये सभी को अपना प्यार, अपना सब कुछ समान रूप से दे रहे हैं, तो हमें भी हर इंसान को समान समझना चाहिए। कोई गरीब हो, अमीर हो, हो सकता है, पर वो पहले इंसान है। हमें अपनी इंसानियत नहीं भूलनी चाहिए। Thank you. मैं अपना यह पूरा काव्य है, मैंने पूरी प्रयत्न की है, आशा है आप सभी को अच्छी लगी होगी। नमस्कार।